तो हेलो गाइस, असलाम अलेकुम और रहमतुल्लाय और बरकातू, आसा करता हूँ आप सभी लोग सही होंगे, और आज मैं फाइनली लेके आया हूँ, टोयटा की हैलेक्स लेके आया हूँ, 2019 का मोडल है, तो मैं इसका डेसबोट खोलने जा रहा हूँ, तो डेसबोट खोलने के लिए क्या-क्या खोलना पड़ेगा, वो सब चीजे मैं आपको बताऊँगा क्या क्या खोलना पड़ता है, वो सब चीजे लाइब बताऊँगा कैसे क्या खोलना पड़ता है, तो जैस आप मेरे चैनल में नए हो, तो फ quarterback, like, comment, subscribe, तो चलो फिर सबसे पहले मेरा बैटरी की वायर लगी हुई है बैटरी की वायर को खोल देता हूं फिर अग्गे स्टेप में आपको बता रहा हूं क्या करना पड़ेगा फाइनली बैटरे की वाय निकल चुकी अपना तो सबसे पहले ये जो कॉंसल वक्स का छोटा सा हिस्सा दिया है विए वाला ये खुलना पड़ेगा तो इसके लिए एक दस नम्मर यहां रहेगी ये लॉप निकालेंगे ये दस नम्मर निकल गया तो दस नम्मर खोलता हूँ इसको निकालता हूँ मैं तो दस नम्मर खोलने के बाद ये फाइनली इसको पर आ जाएगा अब अपने को खुलना क्या पड़ेगा एक लोग बोक्स निकाल देते हैं ये वाला लॉक दिया है तो फाइनली ये दोनों लॉक निकाल देंगे बाहर आ गया को फ्यूज बॉक्स का कवर खुल देना है ये वाला खीचेंगे अगे साइड निकल जाएगा माइनस इसको डॉर से कटाना पड़ेगा इसको तो इसको खुलता हूं मैं फिर आगे दिखाता हूं आपको तो फाइनली अपना तो ये खुल चुका एक स्कुरू रहता है यहां पर अपके स्कुरू खुलेंगे तो ये खुल जाएगा अब चलो अपने को एयर बेक खुलता हूं यानि ये जो इसको एयर बेक रहता है ड्राइवर साइट का उसको खुलने के लिए अपने को ये वड़ा लॉग निकालना पड़ेगा ये लोग निकल चुका तो ये देख पार है इसको निकल चुका इधर का निकल चुका तो आप उदर का भी निकाल देते हैं कि दो लोग रहता है कि ये रही है कि ऐसी इसको माइनस स्कुड़ार से कटाएंगे तो फाइनली तो ये विकल गया तीन लोग रहता है टोटल तीन लोग खुलने के बाद ये अपना इजरी निकल गया तो ये निकालता हूँ फिर आगे मैं आपको तो फाइनली अपना उनीस नंबर का बोल निकल चुका और जब इसको आप निकाले तो थोड़ा सा मार्किंग कर दे और इस्टेरिंग सीधा रहे मार्किंग कर देंगे तो ताकि वही पोजिश्चन में बैठाने में इसी होगा कि में मार्क किया हूँ नहीं रहता है मार करके दिया हूँ नहीं रहता है तो चलो इसको निकालता हूँ मैं अब पीछे होल कर देता हूं। अब अपना रहा यह को यह ओकर है क्या प्रेज रहा तो बिट्स में अब केहां बाद को सबने के बालेद एक को फुर मिलया हुआ का उपर लंगे या फिर मुझा और का सशारा लेंगे तो अब फाइनली मैं इसको नीचे ले लेता हूँ और यह रही लोग इसका मेंटर क्लस्टर मेंटर के उपर गा उसको निकालता हूँ फिर मैं तो पहले में मिलमेटर का कवर नहीं निकालता लेता हूँ तो इसको लौक दिया हुआ रहता है कप आप14 का किटा निकाल लेता हूँ सब इस यह लोग इसको अशकर लाय यो melod को तकहरें एसे करनें। अびशन ये निकल जाएगा तो मुझे मैंने k dormir का सहारा लेना पढ़ेगा फिर निकले गए तो चलो मैं इसको निकालता हूँ तो फाइनले एक का के लुख मैंने शुड़ की साहारा से निकाल दिया हूँ में और यह ये पतना किकल चुका थीन सोकट है हुआ है तो कि यह रही यह सोकेट एक्स्ट्रा रहता है इसका यह बहुत जोनों को कन्फिजन हो जाता है कि यह सोकेट है कहां का था कहां का यह नहीं भी खोलेंगे तो चलेगा आपने को क्योंकि यह तो इधर ही रहने हो ला है इसको नहीं कुलते हैं तो इसमें जो है एक दस नंबर या फिर कुछ दिया हुआ रहेंगा या लॉक दिया हुआ रहेगा तो इसको निकालता हूँ मैं इसमें कुछ नहीं एक लॉक यहां दिया हुआ रहता है इसको उपर करेंगे और नीचे से मुईसा ही लॉक रहेंगा यह वाली इसको उपर करेंगे और इसको खिचेंगे करेंगे और निकल गया है इसमें कोई लॉक अगर एक्स्ट्रा या लॉक अगर नहीं दिया हुआ रहता है तो चलो अपना यह भी निकल गया तो अब यह वाला लॉक खोल दिया हूँ मैं पहले उल्रेडी तो इसको आगे साइट कीचेंगे अब अब अपना मीटर का एक दो तीन चारी स्कुरू है वह कोलता हूँ मैं तो फाइनली चारों स्कुरू खुल चुका इसका अब इसको बाहर ले लेता हूँ मैं तीन सोकिट दिया है इसमें तो फाइनली तीनों सोकिट निकालता हूँ तो अपना तीनों सोकिट निकल चुका यह लोकड़ी इसको खीचेंगे निकल गया यह रही कलस्टर मेटर चले इसको पीछे रख देता हूँ मैं सेफ जग है और गाइज मैं इसका एक बात बता ना भूल किया यह डीजल गाड़ी है पैट्रोल नहीं है यह डीजल है इसमें डीजल ही आता है तो उसके बाद अब मैं खोलूंगा यह वाला यह वाला खुलने के बाद पहले अपना कंट्रोल पैनल बाहर आएगा तो देख पा रहे हैं एक ही इसमें निकल चुका तो चलो इसकी मैं सॉकेट निकाल हूँ या कंट्रोल पैनल को खुल के इसको साइट कर दूँ ताकर डैसबूर निकालने में अपने को इजी रहे तो फाइनली इसके लॉक से मैं कंट्रोल पैनल को यह अलग कर दिया इसका बटन निकाल दिया हूँ सब तो इसको इसके अंदर डालने में इजी रहेगा आपने को इसके वैसे इसमें से निकाल दिया क्योंकि यह वाला जो लॉक खोलेंगे न आप तो यह बाद में बैठाने में बहुत टाइम ले लेता है और प्लस टाइम का वेस्टेज होता है तो चलो फिर मैं नीचे वाला पैनल को खोल ता हूँ नीचे वाला पैनल भी एक दसनम्बर यहां दिया है नहीं नीचे वाला पैनल ऐसे इजली खीच के निगल जाएगा दोनू हाट का सपोर्ट लेना पड़ेगा मेरे को कुछ दिया नहीं है इसमें ुचलो मैं इसो खीच के निकलता हूं फिर आगे आपको देखाता हूं तो फाइनलि अपना खीच के निकल चुका यह तो अब इसमें इसमें संगी ए दिन होगत निकलता हूं तो Nepal तो यहां की गारियों का वेडियो बनाने का मक्षद सिर्फ मेरा एक ही है कि आप कभी भी फॉरन कंट्री वाहर कंट्री अगर आना चाहते है ना तो यहां की गारियों का नॉलेज मिल जाए आपको ताके इस वज़े से तो चलो फिर मैं अब टेप निकालता हूँ टेप निकालने के लिए एक दस नमबर यहां दिया है एक दस नमबर यहां दिया है और एक उपर दिया है तो टेप निकालने से पहले मेरा कवर यह निकलेगा यह इसको उपर ले लेता हूँ यह वाला पैनल निकलेगा पहले इसको तो मेरे को मैनेस स्कूदार का सहरा निकाल के यहां से ल tells का आना पड़ेगा तो चलो मैनेस स्कूदार से कट आपके इसको नेकालता हूं तो तो यह निकलने से पहले अपना ये वाला पहले निकलेगा इसको नीचे से माइनस स्कुडार से दर से करेंगे तो ये निकल गया अपना उसके बाद अपना ये निकलेगा अब भी मेरे को माइनस का साहरा लेना ही पड़ेगा पीछे से स्कुरू दिया रहेंगा या भी टेप के साथ ही निकाल देता हूं मैं इसको बेटर रहेंगा दस नमबर खोल देता हूं टेप के साथ ही निकलेगा तो बेटर रहेंगा तो चलो दस नमबर चार है चारो खोलता ह तो इसको टेप के साथ ही निकालना पड़ेगा आपको यूद्ध की पीछे साइट से स्कूरु दिया हो रहा है एक दौरी दिया हो रहा है इसके वेचे निकल नहीं रहाता तो फर अपने को अभी एतीनों सॉकिट निकालना पड़ेगा चार्ड विट है कभी कभी कोई सोकेट निकालने में जमता नहीं अपने को एक हाथ से तो यह तीनों चारों सोकेट निकल गया अब टेप को में पीछे होल्ड कर देता हूं तो फिर मैं आपको अपने को खोलना क्या क्या पड़ेगा इदर से जो चीज़ा दीख रहा है मैं आपको बता देता हूं यह तो यह बैक का एक बारे नंबर यहां दिख रहा है दस नंबर दो उसके बाद यह रही दस नंबर क्लाइमिट कंट्रोल यूनिट में जो लगा हुआ है उसके बाद यह रही दस नंबर उसके बाद यह रही दस नंबर उसके बाद इधर का यह वाला फाइबर खोलता हूं मैं फिर देखाता हूं आपको इसे माइनर से कटाएंगे यह भी निकल जाएगा अब इसके बाद रहा अपने को यह भी निकलना पड़ेगा इसके साथ नहीं यह भी निकलेगा तो चलो इसको निकलता हूं मैं तो गाइज इसका डैसबोर जो है न दो भागों में निकलेगा तो यह बाद में खुलेगा पहले इसको उपर वाला निकलना पड़ेगा फिर नीचे वाला निकलेगा इसका डेस्पोर जो है दो भागों में दिया यह पर वाला पेर्शन निकलेगा तो चलो में को आपो वाला पॉज यह निकल जाएगा इस साइड जैसा है सेम उस साइड ही है तो मैं यहां वीडियो पाउस कर रहा हूं क्योंकि यह दोनु खोलता हूं फिर आग्या आपको दिखाऊंगा सब तो फाइनली उपर का तो निकल दिया हूं यह लोग निकलना पड़ेगा और यह वाला खीचके आग शिल्द निकलना पड़ेगा तो चलो इसको निकल देता हूं फिर उस साइड जैके फिर में आपको आके दिखाता हूं तो स्प्रों सेमिस साइड कभी निकल ता हूं है अब मेरे को यह वाला लोग निकालना पड़ेगा तो यह वाला टो we only wurd निकालना हूं उसके बाद एक कि यह अरे बैग ऑला खोलना पड़ेगा 12 नंबर यह जो दिख रहे है एर बैग की सौकिट कोलना पड़ेगा सब नहीं भी खोलेंगे तो भी चलेगा किए इसके साथ जूड़ा हुआ तो चलो फिर मैं यह खोलता हूं बारे नंबर एक सब खोल के फिर दिखाता हूं तो फाइनले यह भी खोल दिया हूं और सब लॉक भी निकाल दिया हूं अब देख पार है ये ऊपर वाला पोर्स अपना हिल्ड है और ये दो सोकिट रहेगी एक एरवेग की रहेगी और एक साइद के फोर इंडिकेटर की रहेगी हाँ फोर इंडिकेटर की है फोर इंडिकेटर बटन का और घड़ी का रहेंगा इसी में दिया है तो चलो फिर इसको मैं उपर वाला परस्टन डैसबोड को निकालता हूं फिर पर आगे दिखाता हूं तो फाइनली आपने कुछ टैस्बूर निकालना है नीचे वाला तो एक दसनुम्बर यह खोलना पड़ेगा और इसको बाहल पड़ेगा क्योंकि दसनुम्र यह यह दिया है उसके बाद एक सामने एक दसनुम्बर यह दसनुम्र इसके बाद यह रही इसके बाद 2 दसनुम्र इदर एक उदर रहेगा उदर सामने दीख रहे है तीन एक इसके नीचे रहेगा चार होड़ेगे पांच छे साथ श्कुरू इसको दसनुम्र खोलना पड़ेगा मेरे का तो चलो फी फाइनली सब इसकुरू दसनुम्र खोलता हूं पी राग्या जाल देंगे यह क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट के साथ आ जाएगा तो बेटर रहेगा क्योंकि इसको एक बार आप छेरगानी करेंगे न यह टोयटा की जित्ती भी गाड़ी देती है सब गाड़ियों में यह वाला सिस्टम रहता है चाहे यहां की गाड़ी हो या इंडिया क की गाड़ी हो तो यह वाला सिस्टम यह तो सौधिय अरब की कार है आप राइट हैं ड्राइविंग देख रहे हैं तो इस वज़े से तो चाहे जित्ते भी टोयटा की गाड़ी हो ना सब में यह सिस्टम दिया हुआ रहे तो इसको आप एक बार शेरगानी कर देना तो बट रहेंगा इसके बाद अपने को जो है इधर एक सौकिट रहेगी यह दोनों केबल की वायरिंग फ्यूल का और एक बोनेट का उसके बाद एक सौकिट यह रहेगी यह वाला बटन का तो चलो यह दोनों सौकिट खोलता हूँ फिर यह डैसबोड में निकालता हूँ नीचे व पहले आपनी स्ट Biz को नीचे ले लेते हैं घ confess कि फिराघर क फंडा समझ में एंगल को कैसे निकाला जाय नहीं निकाला जायतु तो इस टेरिंग को नीचे ले लेता हूँ मैं इसमें वायरिंग रहेगी और तो वायरिंग का यह हरल नेस है गल्वेस बोल्ट है एक यह टीन खोलता हूँ, खोलके स्टेरिंग कुलो, उंको नीचे ले रहता हूँ, तो फाइनली चौदर नंबर बॉक्स, चौदर नंबर बॉल्ट खोलके तीनो, इसको नीचे ले लिया हूँ, और अपने को सब वायरिंग ज्यादा ये करना पड़ेगा, वायरिंग से ज्यादा खेलना पड़ेगा यह सब वायरिंग का सोकिट निकालना यह तो इस टेरिंग का है और यह जो है यहां का है यहां का सब सोकिट निकालना पड़ा आपने को उसके बाद यह भी सोकिट खुलना पड़ेगा उसके बाद यह इसके साथ है तो आपने को ये भी सोकिट सब सारा सोकिट निकालना पड़ेगा उसके बाद यहां का भी सोकिट खुलना पड़ेगा कि मुसके बाद यह वर्ला सबक्राइब वर्लां दो निकला हुए जो उसको मैं अलग करता हूं उसको में अलक्षां को जो बाडि के सात्स क्यांब सब्सक्राइब सबस्क्राइब बाएंदर एक अंदर से दिया है उसके बाद यहां का खुलना पड़ेगा उसके बाद यहां का भी खुलना पड़ेगा तो चलो सब फाइनले खुलता हूं तो फाइनली इदर से दो बारे नमबर है यह खुल दिया हूँ यह वाला और एक बारे नमबर अंदर से वो खुल दिया हूँ यह वाली सोकेट यहां रहती है यह खुल दिया हूँ और यह चारो सोकेट चित्ता भी सोकेट है यह सब यहां रहता है यहां का खुल दिया हूँ इसमें से पूरा सेट अब निकाल लिया हूँ उसके बाद यहां की Socket ये भी निकाल दिया हूँ, अब अपने को ये वाला Socket निकालना है क्योंकि ये जो है बाड़ी के साथ लगा हुआ है, बाड़ी में वायर है वायरिंग अन्द बाहर से आया है, इसके विए से ये भी निकालना पड़ा आपने को उसके बाद जो है ये वाला वैरिंग यहाँ पर ये वाला पट्टी निकाल देंगे हुँँ तो काम करने में बेटर रहेगा एक सब ये किलिप यहाँ है इसको निकाल देंगे तो इसको climate control unit के साथ angle को निकालूंगा मैं उसके बाद same process उदर ये ये भी खोल देंगे पट्टी और उसके बाद इधर का भी ये सब खोल देंगे जो socket है उदर मैं दिखाता हूँ आपको मैं इधर का इसलिए दिखाया है कि इधर का सब फाइनली खुल गिया ये ये खोला हूँ मैं तो चलो आप उदर चलता हूँ फिर देखाता हूँ आपको तो guys airbag module का जो socket निकालेंगे न आप तो ये दूनों इसमें ऐसा लगता है कि दूनों एकी साथ socket दिया है लेकिन पड़ इसमें इसके अंदर ये गुसा हुआ रहता है और लॉक एकी दिया है देख पार है आप तो इसको निकाल दें आप उसके बाद इधर का तो सब निकल चुका मेरा यहां का जो पट्टी था तो भी बेटर रहेंगा या ना निकाले क्योंकि अपने को ये socket यहां से निकालना है बस इसके वह से अर्चन कड़े तो निकाल देना आप उसके बाद देख रहे है ये वाला ये वाला सब harness निकाल दिया हूँ ये दोनों socket ये clip में रहता है उसके बाद ये तो रहेगा अप ना क्योंकि ये angle के साथ ही आएगा और ये 12 नंबर दोनों खोला हूँ ये earthing का खोलना पड़ेगा 10 नंबर ये 12 नंबर भी खोल दिया हूँ और ये सब सारी socket खोलना पड़ेगा क्योंकि ये wire बाहर से आया है तो ये socket जो खोलेंगे ना तो ध्यान से खोलना कोई-कोई socket सीम नहीं ही रहता है और दूसरे socket में भी बैठ जाता है ये इसका भी खुल गया और इसका भी socket खोलना पड़ेगा आपको उसके बाद ये जो wire आया इधर यहां पर 3-4 socket दिया है ये भी खोलना पड़ेगा आपको इसके बाद ये lock रहेगी खीचेंगे ये निकल जाएगा तो ये फाइनल निकल गया और यहां पर एक लोग दिया है ये लोग खोलने के बाद अपने अपना अंदर का सब लगबग खुल चुका और उसके बाद ये water pipe drain pipe एक 10 नमर यहां दिया है climate control unit में तो बाकी अब मेरा अपना निकल जाएगा और कुछ खोलने की ज़रूरत है नहीं तो सब खोल दिया हूँ ये वाला lock सिर्फ खोल के ये लोग को अलग कर दिया बाकी सब climate control unit के साथ ही आएगा ये वाला bolt खोल दे तो अच्छा रहेगा क्य तो ज्यादा बेटर रहेंगा सोपिट ना लड़े ताके तो चलो फिर फाइनली बाहर भी मेरे को खोलना पड़ेगा एक्सपेंशन वाल और हेटर का दोनों पाइप तो अंदर का लगबग तो मेरा खुल गया सिर्की ये वाला अर्थिम और ये वाला वायरिंग का सोपिट निकालना बाकी है तो चलो ये निकाल के बाहर में लाया के आपको फाइनली देखाता हूँ तो फाइनली बाहर से अपने को ये दोनों लिटर का पाइप और इसका इंजन भी देख लीजे आप ये वाला एक्षपिंशन वाल का खुलना पड़ेगा बस बाकी और कुछ खुलना की ज़रूरत है नहीं बाहर से तो अपना डाइजबॉर्ट एंगल क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट और एंगल आत में निकल जाएगा तो चलो फाइनली आप देखकर है डाइजबॉर्ट बहार आ जाएगा अपना तो चलो फिर डाइजबॉर्ट बोल दाऊं एंगल्विथ क्लाइमेट कंट्रोल तो चलो फिर इसको मैं बाहर लेता हूं फिर दिकाता हूं आपको तो फाइनली अपना डेज क्लाइमेट कंट्रोल यूनीट विट एंगल के साथ निकल चुका हूं देख पार हैं प्रोपर तड़ी के से निकला हूं यह रही है तो चलो फिर में इसको आप खोलता हूं इस पुरू इदर है एक इदर है इदर है इसके बाद खोलके सब लॉक कर कि आजारें पारेटर क्यां आप मिनेश्ण सब्कार जाया है और यह काछया अपनी निकल गया है ये ही कोई नहीं दिख रही है बिल्कुल एंगा हूँ है निकल गया हूँ क्ए शें जांट बॉध से यह बिड़ी कोहा है यह देख लिए कि अंदर गीला हो गया है यह साइट तो चलो फिर नया वाला इसमें डालता हूं मैं तो फाइनली नया वाला फेटिंग कर दिया हूं पुराणा वाला यह है तो नया वाला चलो फिर मैं डब्स में लगाता हूं फिर आपको आगे दिखाता हूं तो फाइनली अपने डेशबूर्ट डल चुका देख पार है तो चलो मैं बोल्ट हो गए सब फिट करता हूं यह सब जो भी खोला गया था सौकेट वगए वाइरिंग वगए सब में फिक्स करता हूं देख पार है सब खुला पाड़ा है सिर्फ यह एंगल में डाला हूं और तो चलो फाइनली फिर मैं सब फिक्स करता हूं फिक्स करके फिर दिखाता हूं तो वाइस फाइनली सब फिट हो गया सब लगा दिया हूं देख पार है जैसा जैसा खोला गया तो सब्फिट हो गया प्रोपर इधर का जो भी खुला गया था एर बैक का सोकेट वो भी लग गया यह तो डैसबॉड में आएगा यहां का यह मॉडूल का जो सोकेट को ला गया तो सब लग गया वाकि सब्फिट हो गया प्रोपर तरीके से सब्फिट हो चुका है तो चलो अ दालता हूं मैं फिर आग्या आपको दिखाता हूं तो फाइनली उपर वाला डाइजबोट भी डाल दिया और यह प्रोपर तरीगे से फिट भी हो गया फिट कर दिया हूं दस नंबर सब फिटिंग का प्रोसेशिंग इसलिए नहीं दिखा रहा हूं गाइस क्योंकि आपको उपर वाला डाल के तो फाइनली डाइसबोट डाल दिया आपको उपर वाला तो चलो फिर अब इसको फिटिंग होगे रहे करता हूं सब सॉक्लिट होगे रहे हैं कि फिट करता हूं फिर दिखाता हूं मैं आपको तो गाइस फाइनली देख पार हैं फिट हो चुका सब fit हो गया है बस अपने को control panel का button और console box और steering और बाहर का fitting करना है तो देख पार है finally fit हो गया तो चलो फिर सब यह सब fitting करके finally last मैं आपको मैं एक पर दिखाता हूँ तो finally देख पार है पुड़ी गाड़ी fit हो चुकी देख पार है प्रपर तरीके से जैसा खोला था ओएसा ही फेट हो गया तो चलो जब तक मैं गया जाला गारी चालू कर लेता हूं गारी चालू भी हो चुकी है ब्लोड हो गए यह सब बड़ोबर चल रहा है ऐसी यह बड़ोबर हो रहा है फाइनली इसका प्रॉपर तरीके से फिट हो गया तो गाइज वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना प्लीज और आप मेरे चैनल में अगर नहीं होना तो प्लीज लाइक कॉमेंट सस्क्राइब करना ना बुले और इस तरीके के वीडियो से आप अगर इंट्रेस्टेड हो तो प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताए कि और वीडियो कैसा बन रहा है मेरा ये भी comment करके बताएं एक तरीके का राए एक तरह का शलात है आप के ताकि वीडियो आपकी अच्छी बं रही है आप लोगों को अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है तो एक तरीके से एक कोमेंट करेंगे ना तो मुझे बेहत खुसी होगी तो चलो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं जब तक के लिए बाई बाई टेक कियर अल्ला हफीज